किसान भाइयों, पिछले वीडियो में मैंने आपसे चर्चा की थी धान में एक बीमारी बौनेपन की जो आई है उसके बारे में विस्तार में मैंने आपको बताया था। हमारी टीम के वैज्ञानिकों ने उन पौधों को ले आकर के प्रयोगशाला में विस्तार में अध्ययन किया है और अलग अलग विधियों से अध्ययन करने के बाद ये पता चला है कि बौनेपन का मुख्य कारण एक विषाणु है, जिसको हम फिजी वायरस के नाम से जानते हैं। इसको हम southern rice black streak dwarf virus भी कहते हैं। और यह विषाणु जो है वाइट बैक प्लांट हापर यानी कि डब्ल्यू बी पी एच जो फुदका होता है भूरे रंग का, जिसके पीठ पे सफ़ेद धब्बे होते हैं, उसके द्वारा बीमार पौधों से स्वस्थ पौधों में फैलाया जाता है। जब ये कीड़ा बीमार पौधों के ऊपर बैठ करके तनों से उसका रस चूसता है तो उसके साथ ही विषाणु कीड़े के साथ जब वो स्वस्थ पौधे पे जाता है और वहाँ पर रस चूसने का प्रयास करता है तने से, तो ये विषाणु एक पौधे से दूसरे पौधे में जाते हैं। बीमारी के नियंत्रण के लिए इसलिए यह अत्यंत आवश्यक हो जाता है कि हम डब्ल्यू बी पी एच का नियंत्रण समय से करें। जब ही आपको इसका लक्षण कहीं भी दिखता है, या तो आपके ट्यूबवेल के बल्ब के ऊपर छोटे-छोटे कीड़े दिखाई देते हैं, या पौधे के तने के निचले हिस्से में अगर डंडे से आप मारें वहाँ पे फुदके अगर उड़ते हुए दिखाई देते हैं, इसको हम तेला या चेपा के नाम से जानते हैं, सभी किसान भाई इससे परिचित हैं। तो तुरंत आप दवा का छिड़काव करें। दवाओं में जो है ओसिन है, टोकन है, पेक्सालोन है, ये दवाएं हैं, इनमें से कोई भी दवा लेकर के इसका छिड़काव करके कीड़े का नियंत्रण करें। जब कीड़ा नियंत्रित होगा तो फिर बीमारी फैलेगी नहीं। हम लोगों ने यह भी पता लगाया है कि जो रोगग्रसित पौधे थे उनके दूधिया दानों को लेकर के हम आए थे, उनसे भी आरएनए आइसोलेशन करने के बाद हमने यह परीक्षण किया तो पाया कि दाने के अंदर विषाणु नहीं पाए गए। इसका मतलब बीज से अगली पीढ़ी में इस विषाणु के जाने की संभावना नहीं है। यह बीज से बीज जनित विषाणु रोग नहीं है, आप इसलिए चिंता न करें, लेकिन डब्ल्यू बी पी एच का नियंत्रण जरूर करें। उम्मीद है कि आप इस बात का ध्यान रखेंगे तो आप अपनी फसल में होने वाले नुकसान को बहुत ही कम कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।